नमस्ते, कैसे हो आप लोग? ये मैंने वीडियो, दो वीडियो में डाल लिया, फ़र्स्ट में, सेकंड में डाल लिया था। तो ये मेरा पीछे का पल्ला भी बन गया। देखो इसकी भी लंबी कटाई हो गई है, जितना मुझे चाहे दस इंच इसकी भी हो गई है। पीछे मेरे चालीस फंदे बचे हुए हैं, एक सौ दो फंदे थे, चालीस फंदे बचे हुए हैं मेरे। अभी मैं बाजू भी मैंने शुरू करे थे, आगे की मैंने आपको बता ही दिया था। इसके दोनों साइड से मैंने थोड़ा सा आगे गोल गला बनाना था, तो ये तीन तीन फंदे ऊपर रखे हैं। तो आगे की भी गोल कटाई करके पीछे नहीं करा है मैंने कटिंग, आगे आगे करा, क्योंकि मुझे कॉलर भी बनाना है इसमें। तो ये इसके दोनों पेज ये हो गए। मैंने बाजू भी शुरू करी थी, आपको बता दिया था। चवालीस फंदे मैंने बॉर्डर में डाले हैं, बॉर्डर में चवालीस हैं, फिर चार फंदे बढ़ाए। फिर उसके बाद यहाँ तक देखो, जहाँ मैंने पिन लगा रखी है, इसके बाद मैंने हर छठी सिलाई में मैंने फंदा बढ़ाया। ये होगा मेरा ढाई इंच के बाद, ढाई इंच तक मैंने फिर प्लेन बनाया। देखो ढाई इंच है मेरा जहाँ पे मैंने पिन लगा रखी है, दोनों बाजू मैंने साथ साथ बनाई है, तो दूसरी भी मैंने मुड्डे तक कर रखी है। तो इसके बाद मैंने हर छठी सिलाई में फंदा बढ़ाया, तो प्रॉपर मेरे मेरे को नब्बे फंदे चाहिए थे, तो पूरे मुझे यहाँ तक मेरे नब्बे फंदे आ गए। उसके बाद फिर मैंने दो घटाए, फिर वही कटिंग करी है जो मैंने आगे में बताया। अब मैं दूसरे पेज में बता देती, दूसरे बाजू में ये भी मैंने यहाँ तक कर रखा है। अब इसकी मैं कटिंग करूँगी, यहाँ से यहाँ घटाई करूँगी मुड्डे की, पहले दो घटाऊंगी, अपना डिजाइन बनाऊंगी, फिर इधर भी दो घटाऊंगी, फिर उसके बाद हर सिलाई में एक एक फंदा घटता जाएगा, ऐसे ही जैसे ये बनाया देखो इस तरीके से। और इसके मैंने बाजू में डाले हैं चवालीस फंदे, चार फंदे मैंने बढ़ाए हैं बस। बाकी उसके बाद मैंने छठी सिलाई पे बढ़ाया, मेरे नब्बे फंदे हैं ये। ये दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ मैं। यहाँ घटाई से नीचे बॉर्डर तक, यहाँ तक अठारह इंच लंबी बाजू है, यहाँ से मैंने अठारह इंच बनाई, ऊपर मेरी दस इंच है, ठीक है। ये बॉर्डर नाप के भी, बॉर्डर सहित पूरा यहाँ तक अठारह इंच है, तो अठारह इंच लंबा हाथ है उनका। फिर यहाँ से ये दस इंच ऊपर कटाई करी है। अब मैं आगे इसमें बताती हूँ। एक फंदा बुना, दो घटा दिए, ठीक है, दो घटा दिए। उसके बाद मैं अपना डिजाइन बनाऊंगी इधर से। अब मैं यहाँ से, मैंने वैसे तो आपको पहले वीडियो में, फर्स्ट वीडियो में, सेकंड वीडियो में सिखाई रखा है कि एक फंदे को हमने चार बारी खोलना है, तो एक बारी और बता रही हूँ।
फिर इसको बुन के लाना है, फिर धागा थोड़ा सा कस के खींच के फिर तीन फंदे हमने बना लिए। फिर ये बीच का फंदा है हमारा, ये खुलेगा। एक, दो, तीन, चार। फिर हमने फंदा उठा ले, फंदे के अंदर सिलाई डाली, बुन के ले आए। अब सीधी सिलाई में पहले मैंने इधर घटाया था, ठीक है, इधर मैंने सीधी सिलाई से घटाया था। अब की बार मेरी उल्टी सिलाई से घटेगा और अगली बार से हर सीधी सिलाई पे ही घटेगा। ये पहले किनारे में दो उल्टे बनाऊंगी, फिर ये घटाऊंगी। तो अब की बार मैं पहले दो उल्टे बना, दो घटा लेती हूँ। पहले एक बुन लिया, एक घटा दिया, दो, बाकी सिलाई प्लेन जाएगी मेरी, पूरी मेरी पूरी प्लेन जाएगी सिलाई। अब आगे देखो मैं कैसे बना रही हूँ। एक फंदा उल्टा बनाया, दूसरा फंदा उल्टा बनाया, धागा पीछे करके पहले मैं ये दूसरे नंबर का फंदा पीछे से बुन लूँगी, आगे का नहीं बुनूंगी पहले। फिर ये उतारा, इसको इसमें लिया, फिर इसको थोड़ा सा चेंज करके दो का एक। अब मेरी एक सिलाई तो हो गई, मेरी चार सिलाई और बनेगी, उसके बाद मेरा डिजाइन बनेगा। तो अभी मैं प्लेन बना लेती हूँ, यहाँ पे भी दिखा देती हूँ कि यहाँ पे कैसे बनेगा। अब मेरे पांच फंदे रह रहे हैं देखो। अब मैंने पहले क्या करना है, इसको बिना बुने उतार दूँ, फिर इस फंदे को पहले मैं आगे लाऊंगी, इसको बीच वाले फंदे को पीछे ले जाऊंगी, फिर इनका जो मैंने बिना बुने उतारा और इसको दोनों का मैं एक बना दूंगी, फिर इसको सीधा बना दूंगी। अब यहाँ पे मैं दो उल्टे बना दूंगी। अब ये इसी तरह चलता रहेगा, लेकिन हर बार ये उल्टा फंदा पीछे से भी बुनना है, नहीं तो सिलाई में टाइट हो जाएगा। ठीक है, दोनों तरफ से बुन के ले जाना है। और जब तक मेरा यहाँ पे मेरे नब्बे में से बीस फंदे बचे हैं, तो जब तक मेरे बीस फंदे नहीं होंगे तब तक मैं इनको घटाती रहूँगी, अपना डिजाइन बनाती जाऊँगी, तब तक मेरा दस इंच हो जाएगा। फिर मैं दिखाती हूँ आगे, आप जरा थोड़ा बना लेती हूँ, आगे दिखाऊंगी फिर गला उठाए, कितने फंदे उठाए, कॉलर कैसे बनाए उसमें। उल्टी से भी देखो बुन के ले जाना, उतारना नहीं है फंदा, नहीं तो सिलाई में हमारा टाइट होगा। तो इसलिए किनारे का फंदा भी बुन के ले जाना है। जब हम सीधे में आएंगे तो सीधे में तो खैर बुनेगा ही, लेकिन उतारना नहीं है, बुन के ले जाना है। तो मैं थोड़ा बना लेती हूँ आगे, फिर दिखाऊंगी आपको। तो मैंने ये बाजू पूरी कर ली है, देखो दोनों बाजू, और थोड़ी सिलाई कर ली है। जो दो उल्टे बनाए थे देखो उसका इसलिए उल्टे बनाए थे, देखो सिलाई उल्टे के जो ये उल्टी गांठ आते हैं उन्हीं के ऊपर सिलाई हो गई है। अब वैसे तो मैंने पूरा सिल दिया, देखो इस तरीके से मेरा ये यू शेप में आया देखो। मैं इतना भी सिल सकती हूँ वैसे, और भी सिल सकती हूँ अगर ढीला होगा नीचे। वैसे तो अठारह दुना छत्तीस, अठारह है, छत्तीस साइज़ का है ये तो छत्तीस ही आ रहा है। तो आगे मैं बताती हूँ अभी। ये मैंने आगे गोल गला घटाया था। तो जिसमें मैंने उठाए हैं देखो, इसमें सत्रह फंदे मैंने, बीस फंदे बच रहे थे मेरे, लेकिन मैंने सत्रह तीन फंदे मैंने इसमें कम करे हैं बाजू में, तीन मैंने इधर बाजू में कम करे हैं, पीछे मेरे चालीस थे तो मैंने चौंतीस करे हैं, थोड़े से मैंने घटाए हैं। आगे के पल्ले में मैंने साठ फंदे उठाए हैं, क्योंकि मुझे कॉलर बनाना है, तो इसको डबल नहीं करूँगी मैं। तो मैं पहले दो चार दोनों तरफ़ से मैंने उल्टा उल्टा बनाया, क्योंकि बाजू में बॉर्डर वगैरह सब उल्टा है, तो इसलिए अगर मैं गोल बनाती ये तार वाली सिलाई से राउंड में बनाती तो फिर मेरा, मुझे सीधा बनाना पड़ता, फिर मुझे फोल्ड करना पड़ता, इसलिए मुझे फोल्ड तो मुझे करना नहीं है। अब मैं इसके अंदर ये चार पांच सिलाई मतलब ये कम से कम आठ छः सात धारी देखो मैं कितना इंच बनाऊंगी, दो इंच भी नहीं बनाऊंगी ज़्यादा, क्योंकि मुझे कॉलर लाना है ऊपर से, तो खाली गोलाई देने के लिए मैंने ये बनाया देखो। अब मैं अभी तो टोटल मेरे 130 फंदे हैं। अगर मैं गोलाई में बनाती, छोटा बनाती गला, तो मेरा 120 से भी हो जाता है, 120 22 से, लेकिन मुझे कॉलर उठाना है इसमें, तो ताकि गले सर डालने में परेशानी ना हो। फिर बाद में मैं यहाँ की सिलाई छोड़ रखी है मैंने, तो ये मैं सिलाई करके बताऊंगी कि कैसे टाँके पे टाँका मिला के सिलाई करनी है। तो पहले मैं इसको बना लेती हूँ थोड़ा सा, फिर दिखाती हूँ आगे। फिर इसके अंदर से मैं फंदे उठाऊंगी। तो मैं फंदे कैसे उठाऊंगी देखो, मुझे 130 फंदे हैं मेरे, लेकिन मैं यहाँ पे 10 फंदे नहीं उठाऊंगी, पांच ये पिन लगा रखा है इधर के, पांच इधर के नहीं उठाऊंगी, क्योंकि कॉलर के ऐसे राउंड जाएगा मेरा और आगे कट हो, मतलब यहाँ कॉलर यहाँ अंदर से बाहर को आएगा कॉलर। तो पहले मैं ये बना लेती हूँ, मैंने दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बना रही हूँ, ये देखो दोनों तरफ से। तो मेरे टोटल 130 फंदे उठाए हैं मैंने, बाकी मैंने पीछे थोड़े से कम करे थे, आगे मैंने साठ फंदे उठाए, तीस फंदे यहाँ से यहाँ तक है, तीस फंदे यहाँ से यहाँ तक हैं, जहाँ तक ये मेरी इसकी कटिंग थी। तो मैं आगे ज़रा ये बनाती हूँ तो फिर दिखाती हूँ आगे कि कॉलर कैसे उठाना है और ये सिलाई बताऊँगी। बाकी तो मेरा ये तैयार हो गया, मैंने बाकी सब सिल रखा है। भाई इस तरीके से आ गया देखो, ये इसकी गोलाई लानी थी यहाँ पे यू शेप में, तो ये इस तरीके की गोलाई आ गई। जब पूरा फिनिश हो जाएगा फिर दिखाते हो आगे। मेरा बॉर्डर पूरा हो गया देखो, ये मैंने बनाई है छः लाइन, दो दो चार दो छः, बारह सिलाई बनाई मैंने। अब मैं यहाँ से ये घटा के ला रही हूँ, मैं सारे फंदे बंद कर दूँगी पहले। तो मुझे इस तरीके का कॉलर बनाना है कि जिनका ये स्वेटर है, तो ये जो कॉलर, इस तरीके का कॉलर बनाना है। अभी मैं उनको फ़ोन करके पूछती हूँ, वाइट से बनाना है या इसी कलर से बनाना है तो मैं उसी हिसाब से बनाऊँगी कॉलर। अब अंदर से मुझे ये कॉलर बाहर को बनाना है तो इसलिए मैंने अंदर से फंदे उठाने हैं अभी। ये देखो, ऐसा बनाना है मुझे कॉलर। तो मैं फंदे उठाऊँगी तो देखती हूँ मैं कितने फंदे उठाती हूँ 120 उठाती हूँ, ये 130 फंदे है तो 120 उठाती हूँ, कितने उठाती हूँ। जैसे उल्टा बना के लाई थी, उल्टे ही मैं फंदे घटाऊंगी। बहुत टाइट भी नहीं घटाने, बहुत ढीले भी नहीं घटाने। देखो इस तरीके से ज़्यादा टाइट भी नहीं करूँगी कि गला टाइट ना हो, और ज़्यादा लूज भी नहीं करूँगी। वैसे तो ये कॉलर के नीचे आ जाएगा, लूज भी रहेगा तो कॉलर के नीचे दब जाएगा ये। तो इस तरीके से ये घटा के लाती हूँ पहले पहले पूरे बंद कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आगे। तो पूरे फंदे मेरे घट गए, देखो गोलाई देखो कितनी अच्छी बैठी है। अब मैं यहाँ से कॉलर उठाऊंगी पीछे से, तो पहले मैं फंदे उठा लेती हूँ, फिर मैं यहाँ पे सिलाई बताऊंगी। तो यहाँ मैंने धागा कट कर लिया, इस सिलाई के लिए छोड़ दिया। तो पहले मैं तार वाली सिलाई से यहाँ से फंदे उठा लेती हूँ कॉलर के लिए। देखो गले की गोलाई देखो, अब जब ये जुड़ जाएगा कितना अच्छा बैठेगा। देखो 130 फंदों में तो थोड़ा मुझे टाइट टाइट घटाना पड़ा। यहाँ पे मैंने तीन फंदों का तीन चार बारी तीन फंदे एक साथ बुन दिए थे घटाई में, वो मैं बताना भूल गई, तो उसको दिखाना भूल गई वीडियो में। तो मैं आगे बताऊंगी कि जब मैं गोल गला बनाऊंगी तो उस समय मैं बता दूंगी कि कैसे मैंने यहाँ पे थोड़े से देखो इतने से फंदे मैंने तीन का एक तीन का एक कर दिया था। तो आगे पहले फंदे उठा लेती हूँ फिर दिखाती हूँ। अब मैं इतने फंदे नहीं उठाऊंगी यहाँ पे दस, मैंने ये देखो मार्कर लगा लिया दोनों तरफ। अब ऐसे मैं यहाँ से ये फंदे उठाना शुरू कर दिए मैंने। देखो इस तरीके से मैं फंदे उठा रही हूँ। वापस आऊँगी यहाँ तक, यहाँ से मैंने ले आई, यहाँ इतने फंदे नहीं उठाऊंगी मैं गले के पास। तो पहले फंदे उठा लेती हूँ, फंदे उठाने तो सबको आते ही हैं। थोड़ा लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना आपको मेरा टॉप कैसा लगा। सॉरी, वो उल्टी साइड से फंदे उठा लिए थे कि उसकी गांठ फिर नहीं तो गले में चुभेगी। अब इस साइड से उठाने हैं, देखो ये बॉर्डर है, इस तरीके से फंदे उठाने हैं। फिर बाद में ध्यान आया कि ये तो गलत उठ रहे हैं, क्योंकि जो हम फंदे उठाएंगे तो उसकी एक किनारी इधर को आएगी तो यहाँ गले में चुभेगा वो फिर।
तो मैंने फंदे उठा लिए, मेरे 122 फंदे उठ गए इसमें, ठीक है? 122 फंदे उठा लिए मैंने। मैंने अब की बार क्या करा कि 26 26 फंदे ये आगे मतलब 25 25 50 दो बावन फंदे उठाए मैंने आगे साइड, ये बाकी ये मैंने छोड़ दिए थे। बाकी मैंने इसमें सत्रह फंदे इधर, सत्रह फंदे इधर और चौंतीस फंदे बत्तीस फंदे मैंने पीछे उठाए तो ये मेरे हो गए एक सौ बीस बाईस फंदे हो रहे हैं मेरे। अब मैं पहले ज़रा एक दो सिलाई निकाल के, क्योंकि मैं अब कॉलर बनाऊंगी तो यहाँ से मैं उल्टा बनाऊंगी, इधर से मैं सीधा बनाऊंगी। फिर आपको फिर दो सिलाई उतारने के बाद आपको यहाँ पे सिलाई बता दूंगी, तब मेरे को बुनने में आसान रहेगा। तो मैं पहले ज़रा दो सिलाई बना लेती हूँ, सीधी उल्टी निकाल लेती हूँ, फिर आप लोगों को सिलाई भी बता दूँगी यहाँ पे। अब मैं पहले इसकी सिलाई कर देती हूँ। देखो उल्टी गांठ पे गांठ मिलानी है। जब थोड़ा पहले पक्का कर लेती हूँ ऊपर थोड़ा सा। अब मैं कॉलर अंदर से, अंदर की साइड से मैं सीधा बनाऊंगी या इधर से मैं उल्टा बनाऊंगी। तो कॉलर तो बनाऊंगी मैं कम से कम चार इंच पाँच इंच। देखो इस तरीके से ये ये गांठ पे गांठ मिलाएंगे तो फिट बैठता है। देखो उल्टी गांठ, देखो बस इसलिए मैंने यहाँ उल्टा डाला था। देखो अब हमने एक गांठ ये उठा ली, एक इधर की उठा ली, फिर इसके साथ ये उठा ली, ऊपर से सिलाई होती है इसमें, फिर ये गांठ उठा ली। आपको जैसे अच्छा लगता है आप वैसे बनाइए, वैसे सिले, तो ऐसे भी अच्छा लग रहा है ये। जब हम गांठ पे गांठ मिलाते हैं तो हमारी सिलाई प्रॉपर सही आती है, ऊपर नीचे नहीं होता है, क्योंकि हो जाता है कभी हमसे भी कि पल्ला छोटा बड़ा सिलाई करने में उसमें। अब ये मैंने उल्टा डाल रखा था इसलिए ऐसी सिलाई कर रहे हो तो देखो जोड़ पे जोड़ मिल रहा है पूरा, और दिख भी नहीं रहा है। और उल्टी साइड से भी ये इस तरीके से आ जाता है।
बाकी सिलाई मैंने पहले पूरी कर ली थी, क्योंकि अब सर्दी जाने वाली है। आज मकर संक्रांत हो गई है, आप सबको मकर संक्रांत की बहुत बहुत बधाई। अब ठंड जाने वाली है, स्वेटर अभी मेरे पास बहुत रह गई बनाने के लिए, इसलिए मैंने पहले ही सिलाई कर ली थी। अब मैं कॉलर बना लेती हूँ, चार छः इंच बना लेती हूँ, फिर उसके बाद दिखाऊँगी आपको। मैं यहाँ पे क्या करूँगी, छः मैंने सीधी तरफ़ से सात फंदे मैंने उल्टे बना लिए, एक किनारे का जो उतारती हूँ, छः फंदे उल्टे इधर और छः फंदे इधर, ये बॉर्डर बनेगा। अब मेरा ये जब बनेगा, ये मेरा उल्टा बन रहा है, ये मेरा सीधा बनेगा, जब पलटेगा तो बाहर को आएगा तो वो सीधी साइड होगा। अब मैं ज़रा बना लेती हूँ पहले इसे, इसमें बढ़ाना घटाना कुछ नहीं है अभी, अभी खाली 120 फंदे हैं तो बनाते हुए जाना है बस। मैंने साढ़े चार इंच ये बना लिया, जो मैंने फंदे उठाए थे कॉलर के लिए, ठीक है। ये सीधा है, ये यूँ पलटेगा। अब मैं क्या करूँगी, साढ़े चार इंच बना के मैंने दो धारी तो उल्टी डाल ली, तीन धारी और डालूँगी ताकि मेरा कॉलर में बॉर्डर सा आ जाए ऊपर, तो पाँच इंच हो जाएगा मेरा। तो मैं दोनों कोनों में क्या करूँगी, देखो ये तो मैं उतार लूँगी आगे करके, यहाँ पे मैं दो का एक करूँगी, तो ये तीन बारी करूँगी, एक बारी हो गया। अब आते हुए फिर यहाँ भी करूँगी, फिर उल्टी सिलाई प्लेन बनाऊँगी, फिर सीधी में करूँगी, फिर इधर भी करूँगी, फिर तीसरी में करूँगी, और फिर जब उल्टी सिलाई आएगी फिर सीधी आएगी तो फिर सारे बंद कर दूँगी। ये इसलिए करूँगी कि यहाँ पे एक कान से आ जाते हैं ना जो कॉलर के, तो वो छोटे बच्चों पे अच्छे लगते हैं, तो वो नहीं आएगा। फिर तीन बारी थोड़ा सा उसको टच मिल जाएगा, थोड़ा सा इधर को घूम जाएगा। तो मैं अभी ये बना लेती हूँ, उल्टा उल्टा बना रही हूँ अभी दोनों साइड से, ये बॉर्डर सा हो जाएगा थोड़ा सा ऊपर। और ये मैंने यहाँ से जो फंदे उठाए, यहाँ से चार इंच बनाए मैंने, उसके बाद मैंने दो धारी तो उल्टी डाल ली, बिल्कुल तब नहीं घटाया था, अभी घटा रही हूँ बस, अब की बार से ही घटाना शुरू करा। देखो अब ये मेरे तीन फंदे रह रहे हैं, उससे पहले मैं दो का एक कर दूँगी, करूँगी उल्टा ही, ठीक है। ये दो का एक हो गया, इसको मैं सीधे ही ले जाऊँगी, उल्टी सिलाई में पूरी उल्टी बना के लाऊँगी। उल्टी सिलाई भी मेरी ये पूरी आ गई, सीधी में फिर मैं फंदा घटाऊंगी। ये उतारा। अब तीसरी सिलाई में मैं सारे फंदे बंद कर दूंगी, फिर उधर भी एक फंदा घटाऊंगी, ऐसी बुन के ले जाऊंगी ये पहले।
अब दो फंदों का एक करूँगी यहाँ पे। इससे क्या होगा ना, थोड़ी सी गोलाई आ जाएगी कॉलर में, बस बाकी तो कुछ नहीं। तो ये देखो इस तरीके से हल्की सी गोलाई आ गई है। अभी मेरा ये उल्टे में आ गया, देखो उल्टी सिलाई आ गई। अभी मैं क्या करूँगी देखो, इस बार इसमें भी कर रही हूँ मैं, आगे से फिर मैं सारे बंद कर दूँगी। दो का एक कर दिया, इसको बिना बुने उतार दिया, फिर पलटाऊंगी सिलाई। अब मुझे सारे फंदे बंद करने हैं। अभी जो बिना बुने उतारा था देखो इसके अंदर से इस वाले को ऐसे ही निकाल दिया, फिर खींच दिया। अब मैं सारे फंदे ठीक ठीक, मतलब ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा ढीला, अब मैं सारे फंदे बंद कर दूंगी। तो बंद कर लेती हूँ ज़रा पहले ये, फिर आखिरी में बताऊंगी कि आखिरी में कैसे कर रहा था। देखो इससे क्या होता है, ये कॉलर की गोलाई आ गई है, वो चोंच से नहीं आई कि वो बच्चों पे ही अच्छी लगती है, ये बड़ों का है, तो इससे गोलाई आ गई बस, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं होता इससे। लेकिन अब ये मैं पूरे फंदे पहले बंद कर लेती हूँ। अब लास्ट में मेरे दो फंदे रह रहे हैं देखो, अब इनका दो का मैंने पहले एक कर देना है, फिर इसको इसके ऊपर गिरा दूंगी बस। अब धागा कट कर दूंगी, बाकी सुई से फिनिशिंग कर दूंगी। तो देखो चोंच नहीं आई, ये गोलाई से आ गई है, थोड़ी सी गोलाई से आ गई है दोनों तरफ। ये साढ़े पाँच सौ ग्राम में बन गई। थोड़ा बहुत तो कटिंग में भी जाता है, पर इतना ही तोल के ये देख रहे हैं ना, ये देखो। अब टोटल लंबाई मेरी देखो, बाजू की मेरी हो गई है तेईस इंच। देखो तेईस इंच मेरी बाजू की लंबाई हो गई है। और स्वेटर की लंबाई मेरी देखो, अब गले से लगाती हूँ, ये बाजू ऊपर से लगाती हूँ, देखो ऊपर से लगाऊंगी तो मेरी चौबीस इंच हो रही है, पच्चीस इंच अगर यहाँ से लगाती हूँ, और यहाँ से लगाती हूँ तो साढ़े बाईस इंच। तो बस बाकी आप थोड़ा सब्सक्राइब कर देना वीडियो देखते देखते। ये मेरी पूरी फिनिश हो गई आज वीडियो, और ये पार्ट थ्री है मेरा। टू में सबसे पहले मैंने आपको ऐसे राउंड बॉर्डर बनाना सिखाया और ये डिजाइन डालना सिखाया। सेकंड पार्ट में मैंने आपको बाजू की घटाई और गले की घटाई बताई है। और थर्ड पार्ट में इसकी सिलाई, गोल गला, कॉलर। अब देखो कॉलर देखो कितना अच्छा लग रहा है इसका। या कोने में फंदे घटाने से चोंच नहीं आई, ये गोलाई से आ गई है। बाकी कॉलर सही बैठा हुआ है देखो। और कॉलर नहीं चाहिए तो अंदर को फोल्ड कर लो और गोल गले का जब पहनोगे तो सेट हो जाएगा फिर इस तरीके से।
कॉलर नहीं चाहिए तो अंदर को फोल्ड कर सकते हो। और ये गोल गला, ये खाली ये border. Thank you, like share ज़रूर करना और थोड़ा सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। आपका ये टू इन वन गला बन गया, कॉलर भी गोल गला भी। Thank you.